हाय गाइस, मेरा नाम है Sahil Khanna और आज हम बात करने वाले हैं one on one business model के बारे में। वन ऑन वन मतलब एक और एक नहीं, एक ऑन एक, मतलब एक business model के ऊपर एक और लेयर लगा रखी है एक और business model की। मतलब पहले कस्टमर को एक बार काटना है, उसके बाद उसको बार बार काटना है। अब कैसे करना है ये समझो। apple, अब कहोगे भाई apple तो सबका ही काटता है, तो पहले apple क्या करता है, पहले apple आपको एक किडनी आपके निकाल के आपको आईफोन देता है। उसके बाद आपको कहता है कि भाई अब आपको धीरे धीरे अपने खून की बोतलें भी बेचनी है क्योंकि आपको आई क्लाउड चाहिए, आई क्लाउड के लिए आपको कुछ पैसा देना है। अरे भाई म्यूजिक सुनना चाहते हो, मेरा apple म्यूजिक ले लो। भाई हमने अपना ओटीटी निकाला है apple टीवी, आपके पास apple टीवी नहीं है, आप तो apple यूजर हो यार, apple यूजर तो अमीर होता है, तो apple टीवी भी ले लो। आप इसकी एक जिम वाली सर्विस निकाली है, आप वो भी ले लो। अरे आप apple यूज कर रहे हो साथ में वॉच यूज नहीं कर रहे हो, अरे भाई क्या कर रहे हो यार। फिर थोड़ी खून की बोतल निकलती है। फिर कहता है वो कि भाई आप ना एयरपॉड्स हमने निकाले हैं जो कि आपके apple के साथ कनेक्ट हो जाएंगे और आपको ये एक्सपीरियंस मिलेगा ऐसा वैसा, और आपने जो म्यूजिक सर्विस ले रखी है ना उसके साथ में लिंक हो जाएगा। अरे भाई ये तो बहुत बढ़िया चीज़ है, ये भी ले लो। अच्छा हमने वॉच भी निकाली है, आपको पता है इसके बारे में? इसके अंदर आप जो भी काम करोगे आपके फ़ोन में सिंक होता जाएगा, उसके बाद आपके वॉच का सारा डेटा आपके एयरपॉड्स में भी आएगा। अरे भाई वॉच भी ले लो। अब बंदे की किडनी नहीं बची है, अब वो डायलिसिस के ऊपर जी रहा है। ये है apple का business model. आप कहेंगे भाई apple का तो ये काम चलता है, आपको पता है एमआई भी यही सेम काम कर रहा है। एमआई फोन सस्ता बेच रहा है पर उसके ऊपर उसने लेयर्ड सर्विसेज बना रखी है जहां से पैसा कमा रहा है। सस्ते फोनों के अंदर वो एड्स लगाता है और एड से पैसा कमाता है। अगर आपको कोई महंगी सर्विस चाहिए तो उनके पास में भी सारी सर्विसेज है। एमआई का अगर आप कैमरा भी लेते हो ना, कैमरे के अंदर आपको रेट तो सस्ता कह रहा है पर वो आपको बहुत ही सस्ते रेट के अंदर कह रहा है कि मैं आपको क्लाउड स्टोरेज दूंगा मंथली, तो आपको मंथली सब्सक्रिप्शन मॉडल पे उसने बांध दिया है। फ़ोन तो लिया आपने, ecosystem में तो एक बार घुस गए, उसके बाद आपको बांटा जा रहा है। तो apple जिस तरीके से ecosystem बना रहा है ना, अब apple तो सब अमीर कहते हैं, एमआई भी यही सेम कर रहा है। तो ये चीज़ करी जा सकती है किसी भी लेवल ऑफ business के लिए, पर आपको स्मार्टली सोचना है कि अपने business के अंदर आप इन चीज़ों को कैसे अप्लाई कर सकते हो। तो यहाँ पे आप ecosystem क्रिएट कर रहे हो और एक business से दूसरा, दूसरे से तीसरा, और आप कमाए जा रहे हो और कस्टमर आपको छोड़ के जा ही नहीं सकता क्योंकि वो आप पे डिपेंडेंट हो गया है। मैंने एडिटिंग फाइनल कट प्रो पे सीखी है और मेरे को चार साल फाइनल कट में एडिट करता हुआ हो गया है, तो मैं किसी और सॉफ्टवेयर में मूव कैसे करूंगा? और अगर मुझे फाइनल कट यूज करना है तो मुझे apple ही लेना पड़ेगा, मैं विंडोज पे नहीं कर सकता। तो चलो मेरा काम हो गया, मैंने आपको बता दिया। अब आपका काम है नीचे कमेंट के अंदर बताना कि आपने ऐसी और कौन सी कौन सी कंपनीज देखी है जो ये सारी चीज़ें कर रही है, नीचे कमेंट के अंदर आप बता सकते हो। और अगर आप करंटली कोई ऐसा business कर रहे हो जिसके अंदर आपको लगता है स्ट्रेटेजी यूज कर सकती है, अगेन आप कमेंट कर सकते हो। अगर आप जल्दी कमेंट करोगे तो चांसेस हो गए कि मैं आपकी कमेंट का रिप्लाई करूंगा। बाय, गुड नाइट, शबा खैर, खुदा हाफिज, गुड मॉर्निंग, गुड आफ्टरनून, जब भी आप वीडियो को देख रहे हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।